मुखे खावर पर एमुक्सी सिलिन दुरुत रक्त प्रभाहे प्रवेश करे। ओशो दुरुगीर्मु समस्त देहे छोरिये परे एबंग रक्त रोशे एमुक्सी सिलिन एर परिमान समन मत्राई एम पी सिलिन अपेख्या दिकुन पाव जाई। ओल्कम टू माई चैनल साइब टेक बीडी। आसकेर बीडियू तैमे आपनादेर एमुक्सी सिलिन एर ब्यबहार ग्रहन मत्रा ओ पार्शो प्रतिक्रियानिया कीजो प्राथमिक दारण देवा चैस्टा करवो। तबे एमुक्सी सिलिन ने आपनादे जे तत्तो गुलू तिवा सब गुलू तत्तो एमुक्सी सिलिन एर निर्देशन अनुजेई। आपने जदी एई उसुत्ती शेबन करते चान ताहले अबसो एक जन राग्तारेर परामर्शे शेबन करवेन। कारण जेहतु एटेक्टी एंटिबाइटिक मेडिसिन। एबं गोनुरिया, गर्भकालेन बेक्टिरिया, प्रशब परबर्ती जननेंद्रिया संक्रमन समुह, वन्डान न गाईनुकोरलेजीकेल संक्रमन, संक्रमन जनितों गर्भपात, तक उर नरम कोष कलार संक्रमन समुह, जेमन, फोरा, कोष प्रदा हो, अस्रो प्रचारेर आगे तीन बार, अफाख्या कीतों तीब्र संक्रमन मात्राय बारीए, 500 मिलेग्राम कोरे दिने तीन बार, शास्ताले तीब्र बापोज, निस्रावी, संपुर्ण संक्रमन, अनमदितों मात्राय तीन ग्राम कोरे दिने दुई बार, तीब्र किन्तों जोटिल लोई, एमन, मुत्र सघ्रुनली संक्रमोने तीन ग्रामेर एकक मात्रा बे बार करा होई थाके। शीशु दिर स्याबन मात्रा दौश बश्षर बयश परचनतों शीशु दिर 165 तके 25 मिलीग्रामेर समुतुल मात्रा दिन तीन बार। शीशूर शरीरे उजन 20 केजी नीचे हले प्रती दिन केजी प्रती 20-24 मिलीग्राम प्रोयगेर परामस देव होए थाके शीशूर उजन 20 केजी अतवा एर बेशी हले प्राप्त बयसके देर अनरुप मात्रा देवा उचित एमुक्षी सिलिन एर पाश प्रतिक्रिया और नार नप्मेने सिलिनेर मत अत्तंत बीरल मिदू एबंखनस थाई। माजे माजे परिप्राक तंत्रियो समस्षा जता डायरीया होते दाखा गेशे। एसरो पाकस्थली उँ अंत्रे अशस्ते बोत उँ गाये फुस्कुली दाखा दिते पारे। शाधारंतो चेकिस्षा चालिये गेले एप्रतिक्रेगुलू प्रशमीत होई। डायरीया दिर्गोस्था इहले अशोत सेबन बंदो करते होबे।